हाई दोस्तों जुहार नमस्ते अब देखरें जीवन का विलेश निशर व्लोग में और मैं जीवन का आप सभी के स्वागत करता हूं आज किस नहीं वीडियो में कि यह दोस्तों कुदाल मैं पगड़ के जा रहा हूं बदम कोड़ा करने के लिए क्योंकि अज शुरुवात है चलिए लेट से मुझे आज जाना पर रहे हैं सबसे पहले तो आप लोगों को गुद मॉर्निंग क्योंकि अभी शुबा-शुबा का टाइम है तो शुबा का लगबग वहीं टाइम हो रहा है साथ चाथ बच गया है क्यों कितना नेंद लग रहा थना दोस्तों रात में लेट से उठना पड़ा कल से जल्दी उठना पड प्रश्च अब लगब तो मैं अभी कोड़ा करने के लिए स्टार्ट करूँगा चलिए वीडियो में बने रही अपलोग कंटिनियूंग रहा है करते हैं दिखे दोस्तों वहां से लेकर यहां तक कोड़ा किया हूं तो इधर तो बच गया है और यह सेट भी बच गया है और उधर थोड़ा सा जगा बच गया है तो सेकेंड हाप में आऊँगा तो इसको मैं कम्प्लीट कर दूँगा क्योंकि मुझे सेकेंड हाप में भी आना पड़ेगा दोस्तों ज़र सेकेंड हाप में आऊँगा तो यह सेट का कम्प्लीट हो जाएगा तो दोस्तों अभी मैं दुबरा से दो पाहर के बाद आया हूँ कोडा करने के लिए क्योंकि मैं दो पाहर में खाना खाने के लिए घर तो अभी मुझे जाना पड़ेगा कुदाल लाने के लिए तो अलग घर में अभी मैं जाऊंगा अपना कुदाल को वही पे छोड़ा तो वही पर अभी मैं जाओंगा कुदाल लाने के लिए फिर मैं लेकर आता हूं कुदाल फिर सुरू करता हूं कोडा करने के लिए हौ लाने के लिए 높े लिए एखेख ईखने के लेकर आता हूं करने के सुरू खेखा हूं क मैं रही ह्याओंगा समय दो हैं कर दो कर दो कर देखिए धर थोड़ा रिगड़ा टाइप से है पत्थर भी है धर बड़ा बड़ा यह भी है पत्थर तो दोस्तों इधर कर थोड़ा रिगड़ा टाइप से है इसलिए थोड़ा जल्दी नहीं होता है कोड़ा करने के लिए पत्थर मिल जाता है फिर पत्थर को निकला के फेको बाहर मैं तो सोच रहा हूँ जल्दी फल दिगा रहूंगा और जल्दी नहीं तो देखिए दोस्तों आज मैं कितना बादम कोड़ा किया हूँ सुबा और सिकेंड हाप का देखिए वहां से यहां तक पर देखिए सेट का थोड़ा सा बच गया है इसको कल सुबा हूँगा फिर इसको कोड़ा कर दूँगा फिर ओसेट का कोड़ा करूँगा दर का चलिए दोस्तों छे भी बच गया सामका तो अभी मैं घर जाओंगा पहले कुदाल को मैं रखने के लिए जाता हूँ यह वाला घर में यह वाला घर में मेरा बड़ा पापलो का घर में